प्रधानमंत्री जन आरोगी योजना आयश्मान से वंचित परिवार के लिए मुख्यमंत्री जन आरोगी योजना के दाइरे में लाने का काम हो रहा है यानि कि जो लाभानवित प्रधानमंत्री जन आरोगी योजना आयश्मान से वंचित रह जाते हैं वो मुख्यमंत्री जन आलोगे योजना के दायरे में स्वास्त सेवाओं का लाव ले सकते हैं। सबसे एहम बात ये हैं कि इसमें बिहार में ऐसी 89 लाख परिवार को शामिल किया गया है। इस योजना को प्रभावी बनाने के लिए ही स्वास्त सुरक्षा समीती ने काम करना भी शुरू कर दिया है। जिसके बाद ही अब ऐसी उमीद की जा रही है कि 15 मई के बाद से पात्र परिवारों को योजना का कार्ट देने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इसको लेकर स्वास्त सुरक्षा समीती ने ये निर्धारित कर लिया है कि मुख्यमत्री जन आरोगे योजना के पात्र परिवारों को सबसे पहले 5 लाख रुपे तक की स्वास्त बीमा का लाब देने के लिए ही पहचान पत्र बना कर देने का काम किया जाना है। यानि कि अब जिस तरह से आयोश्मान योजना के लाभार्थी को गोल्डन कार्ट दिया जाता है उसी तरह इसमें भी पहचान पत्र दिया जाएगा। के साथ ही कुछ चुनिंदा अस्पताल में ये कार्ट बनाने का काम होने बाला है। समीती की तरफ से साजहा की गई ज्यानकारी के अनुसार निर्धारिक पात्रता में रज्ज की इस योजना में वैसे परिवारों को शामिल किया जाएगा जो रास्ट्रिय खादिसुरक्षा के दाइरे में आने का काम करते हैं। रज्ज में ऐसे परिवारों की संख्या अब 89,7,698 के करीब है। ये परिवार आयुश्मान के दाइरे में नहीं आते हैं। बिहार में आयुश्मान के दाइरे में आने वाले परिवारों की कुल संख्या 1.08 करोड बताई गई है। सबसे एक खास बात ये है कि अगर आप इस योजना के लाभार्थी बन जाते हैं और मुख्यमंत्री जन आरोगी योजना के आवश्यक पहचान पत्र हासिल करने में कामियाब होते हैं तो इसके बाद आपके पास 900 अस्पतालों में 5 लाख रुपे तक का मुफ्त इलाज करा सकने का विकल्प होगा वो ये अस्पताल है आयोश्मान के तहर्ट जोकी चैनित हैं इनमें 208 नीजी अस्पताल और 694 सरकारी अस्पताल है देश के दूसरे चैनित अस्पतालों में भी इस योजना से इलाज की सुवधा मिल सकेगी पूरी योजना इंशॉरंस मोड में चालित होगी आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि सरकार लोगों को बहतर और मुफ्तिक चुकित सीयस सुवधा मोहाया कराने को लेकर लगातार प्रयास कर रही है जन आरूगे योजना लागू होने के बाद लोगों को काफी राहत मिली है योजना का लाब हर जरूर जाद जादा परिवारों को मिलेगा इसकी साथ ही आज की इस वीडियो में बस इतना ही आपके अनुसार विहार सरकार के इस योजना से वंचित परिवारों को लाब मिलेगा या नहीं हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं धन्यवाद